हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बढ़िया होंगे। आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जो Windows 10 को है वो इंटरनेट पर सर्च करते हैं, डाउनलोड कैसे करें। और Image Download करने के साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि Windows 10 को आप इजीली अपने पेन ड्राइव के अंदर या आपके पास पेन ड्राइव नहीं है तो मेमोरी कार्ड के अंदर उसको बूटेबल कैसे करेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि Windows 10 को ऑनलाइन कैसे डाउनलोड करें, वो भी इमेज फाइल, और डाउनलोड करने के साथ साथ उसको बूटेबल कैसे बनाएं। यदि आपको Windows 10 है वो अपने लैपटॉप के अंदर इंस्टॉलेशन करना नहीं आता है या विंडो चढ़ाना नहीं आता है तो मेरा एक वीडियो नीचे आपको मिल जाएगा, तो जाइए और Windows 10 है वो इंस्टॉलेशन करना सीखिए। तो आज के वीडियो में हम लोग सिर्फ यही बात करने वाले हैं कि Windows 10 की इमेज है वो ऑनलाइन कैसे डाउनलोड करेंगे और ऑनलाइन डाउनलोड करने के बाद में उसकी इमेज एक फ़ाइल है वो हम लोग क्रिएट करेंगे। आपके अपने पास पेन ड्राइव है या मेमोरी कार्ड है, जो भी सिस्टम हो उसके अंदर है वो हम लोग Windows 10 की इमेज को बूटेबल कैसे करेंगे। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें, बीच में स्किप न करें, स्टेप बाय स्टेप आप देखोगे तभी आप वो सीख पाओगे। हेलो दोस्तों, मैं सत्यपाल शर्मा TECHNICAL DOST INDIA के चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप इस वेबसाइट पे विजिट नहीं कर पाते हो तो मैं आपको नीचे लिंक दे दूंगा, तो वहां पे जाके आप Windows 10 डायरेक्ट है वो डाउनलोड कर सकते हो। इसके अंदर आपको 32 बिट और 64 बिट है वो दोनों मिल जाएंगे। और यदि आप Windows 10 है वो प्रो डाउनलोड करना चाहो तो Windows 10 आप प्रो भी है वो डाउनलोड कर सकते हो। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप में या डेस्कटॉप के अंदर आपको क्रोम ब्राउज़र के अंदर सर्च करना है getintopc.com। इस टाइप जैसे आप ये सर्च करोगे तो इस टाइप का वो है इंटरफेस है वो ओपन होगा। तो फिर आपको यहाँ पे जो वेबसाइट के अंदर सर्च बार आता है उस पर सर्च करना है Windows 10 और गो कर देना है। जैसे ही आप Windows 10 सर्च करोगे तो Windows 10 के आपके बहुत सारे ऐसे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो मैं Windows 10 है वो 64 बिट के अंदर है वो करूँगा 2019 ऑफिशियल। अब थोड़ा बहुत नीचे जाऊँगा तो मुझे सारा का सारा है वो सिस्टम है यहाँ पे बता देगा कितने बिट के अंदर मिलने वाली है, सारा का सारा है। तो इस तरीके से आप वो Windows 10 है वो डाउनलोड कर सकते हो। तो वो भी मैं आपको इसके अंदर बताऊंगा। अभी वेबसाइट है वो खुल रही है, ओपन हो रही है, जैसे ही कंप्लीट हो जाती है तो मैं आपको बताता हूँ। तो आपको पूरा का पूरा यहाँ पे इंटरफेस बता रहा है कि ये देखिए इसके अंदर ये सिस्टम होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे नीचे दे रखा है सारा का सारा जो टेक्निकल सेटअप है वो दे रखी है, सारी रिक्वायरमेंट की डिटेल दे रखी है।
और सब कुछ है वो दे रखा है। अब यहाँ से आपको सिंपली क्या करना है, 64 बिट के अंदर है वो डाउनलोड कर लेना है। तो जैसे ही ये विंडो स्टार्ट होगा तब यहाँ पे 64 बिट विंडो है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो अभी नेट मेरे वो काफ़ी स्लो है तो थोड़ा बहुत टाइम लेगा। तो जब तक टाइम ले रहा है तब तक मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ। जैसे स्टार्ट होगा तब मैं आपको बता दूँगा। तो इसको जैसे ही विंडो 10 है वो यहाँ से डाउनलोड हो जाती है तो डाउनलोड कर लेना आपको। तो आपके लैपटॉप में या डेस्कटॉप के अंदर इमेज फाइल है वो डाउनलोड होगी। फिर इमेज फाइल को आपको पेन ड्राइव के अंदर बूटेबल कैसे बनाना है वो भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो सबसे पहले आपने इमेज फाइल है वो डाउनलोड कर लेनी है इस तरीके से। यदि आप इस वेबसाइट को विजिट नहीं कर पाते हो तो मैं डायरेक्ट वीडियो के नीचे लिंक दे दूंगा, तो वहाँ पे जाके आप डायरेक्ट विंडो 10 है वो डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख रहे हो your requested जो है वो नीलेक सर्वर से हो रहा है, ये अपने आप ही डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो ये देखिए डाउनलोड है वो होना स्टार्ट हो गई है। तो मैं इसको डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे ऑलरेडी इमेज फाइल है वो डाउनलोड की हुई है, तो मैं इसको यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ। और आपको है वो डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है, आपको कैंसिल नहीं करनी है। तो अब मैं ये जैसे डाउनलोड हो जाती है उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसको वो इमेज फाइल को पेन ड्राइव में बूटेबल कैसे करेंगे। तो चलिए चलते हैं पेन ड्राइव को बूटेबल करना सीखते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अपने कंप्यूटर के अंदर जिस तरीके से मैंने अभी बताया वीडियो के अंदर पीछे उस विंडो का वो डाउनलोड करना है। तो मेरे ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, विंडो की फ़ाइल है, मैं अभी आपको चेक करवा देता हूँ। इसके अंदर जाऊँगा मैं, यहाँ पे डेल लैपटॉप नाम से फोल्डर है, विंडो नाम से फोल्डर है, तो ये इमेज है। तो इस इमेज को मैंने कन्वर्ट कर लिया है। तो एक्चुअल में जो विंडो 10 है वो ये है। इसको मैंने यहाँ पे आपको पता ही है कि इस तरीके से फाइल को वो कन्वर्ट करते हैं, तो मैंने इस तरीके से उस फाइल को फोल्डर है वो सेलेक्ट करके ओके कर दिया और जैसे ओके किया वो इस तरीके से ओपन होने लग गया। तो ये प्रोसेस है। उसके बाद आपको विंडो 10 को बूटेबल कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ से कमांड पोर्टल है वो ओपन करना है। तो लिखना है CMD और ओके कर देना है। जैसे CMD आप ओपन करोगे तो इस टाइप से, तो ये कमांड देने से पहले आपको सबसे पहले क्या करना है, पेन ड्राइव या फिर जो मेमोरी कार्ड या पेन ड्राइव आप बूटेबल कर रहे हो वो अपने लैपटॉप के अंदर है वो कनेक्ट करना है। जैसे आपने कनेक्ट कर दिया उसके बाद आपको यहाँ पे कमांड देना है, यहाँ पे आपको कमांड देना है डिस्क Disk part लिख के आपको इंटर कर देना है। यस का ऑप्शन आएगा, यस कर देना है। और डिस्क पार्ट लिखते ही आपके पास एक नया है वो पॉपअप ऑन होगा विंडो। अब आपको कमांड देना है लिस्ट और स्पेस देके लिखना है डिस्क। तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, मैं सीधा बोल रहा हूँ और डायरेक्ट लिख रहा हूँ। ध्यान रहे मीनिंग की गलती है वो बिल्कुल नहीं करनी है। तो अब आपको 2 नंबर क्या करना है, लिस्ट डिस्क लिखना है स्पेस देके और एंटर कर देना है। तब आपके सामने जो डिस्क जितने भी जुड़े हुए हैं उनकी लिस्ट एक सामने ओपन हो जाएगी। उसके बाद अपने को सेलेक्ट करना है डिस्क नंबर 1, जो 16 GB का मैंने पेन ड्राइव लगाया है वो सेलेक्ट लिख के बाद में स्पेस लिखना है, उसके बाद स्पेस लगाना है, उसके बाद आपको लिखना है डिस्क और स्पेस लगा के 1, यानी एक नंबर को हम लोग है वो सेलेक्ट कर रहे हैं 1। तो अब आपके पास आ गए है कि डिस्क जो 1 है वो सेलेक्टेड हो चुकी है। अब आपको इसको क्लीन करना है, तो मैं लिखूँगा सी क्लीन, एंटर कर दूँगा, तो ये क्लीन हो गया। उसके बाद आपको लिखना है create space partition space primary, और प्राइमरी लिख के आपको एंटर है वो प्रेस कर देना है। जैसे आप एंटर प्रेस करोगे तब आपका क्रिएट पार्टीशन है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। बाद में आपको लिखना है सेलेक्ट पार्टीशन 1, पार्टीशन स्पेस देखिए 1 लिख। अब आपको लिखना है एक्टिव, एक्टिव लिख के इंटर है वो प्रेस कर देना है। अब आपको लिखना है फॉर्मेट, फॉर्मेट FS equal NTFS के अंदर लिखना है, क्योंकि विंडो की जो फॉर्म होती है वो NTFS form होती है, तो हम लोग लिखेंगे NTFS, space देके लिखेंगे क्विकली, एंटर है वो प्रेस कर देंगे। तो अब जो आपका पेन ड्राइव या जो भी कनेक्टेड है वो विंडो की ब्यूटेबल हो चुका है। अब आपको बस कुछ नहीं करना है। जो मैंने अभी विंडो की इमेज फाइल ली है वो उस इमेज फाइल को मैं वापस है वो ओपन करूँगा। तो जाता हूँ मैं this PC device के अंदर डेल लैपटॉप और उसके अंदर विंडो में ये जो विंडो है वो सारा का सारा मैं क्या कर लूँगा, all सेलेक्ट करके कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद में मैं उस पेन ड्राइव के अंदर जाऊंगा और वहाँ पे इसको पेस्ट कर दूंगा। तो बस आपको पेस्ट करना है। ये जैसे ही कॉपी कंप्लीट हो जाती है उसके बाद आपका पेन ड्राइव है वो ब्यूटेबल हो जाएगा। तो मैं आपको चेक करा देता हूँ एक बार, तो ये कॉपी हो जाए उसके बाद मैं वीडियो आपको आगे दिखाता हूँ। अभी वीडियो मैं पॉज कर देता हूँ। तो जैसे ही कंप्लीट होगी मैं आपको चेक करवा दूँगा कि ये देखिए जो आपका पेन ड्राइव है वो ब्यूटेबल हो गया है।
तो ये कॉपी है वो कंप्लीट हो गई। अब आपको सबको है वो कट कर देना है। तो अभी आप जो मैंने पेन ड्राइव लगा रखा है उस पर आप देख रहे हो किसी भी टाइप का कोई सिंबल नहीं है, लेकिन मैं जैसे ही अब रिमूव करके वापस लगाता हूँ, मैंने रिमूव कर दिया और अब मैं अपने पीसी के अंदर उसको वापस है वो कनेक्ट करूँगा। तो आप देख रहे हो कि अब वो एक विंडो का सिग्नल दिखाई दे रहा है। इसका मतलब आपका जो पेन ड्राइव है वो बूटेबल हो चुका है। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो आपको? तो जाते समय एक लाइक है वो ज़रूर करें। धन्यवाद।
तो दोस्तों इस प्रकार से आप Windows 10 है वो डाउनलोड कर सकते हो और डाउनलोड करने के साथ साथ आप उसकी Image फाइल भी इस तरीके से तैयार कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है, आपको नॉलेज मिल रहा है तो दोस्तों एक लाइक तो बनता है। और हाँ दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब है वो ज़रूर करें। अब सब्सक्राइबर वाले बटन के साथ आप क्या तोड़ फोड़ करते हो मुझे नहीं पता, बस सब्सक्राइब है वो हो जाना चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद।